नमस्कार, इस वक्त की सबसे बड़ी खबर से हम आपको रूबरू कराने जा रहे हैं। जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना, अभी की सबसे बड़ी खबर, और वो खबर क्या है वो आप सभी सुनने को बेताब होंगे, क्योंकि ये खबर जो है चास नगर निगम से जुड़ी हुई है। कुछ दिन पहले या कल ही कह लीजिए, हमने दिखाया था IOCL के द्वारा जो लापरवाही बरती जा रही थी चास नगर निगम में, चास नगर निगम की सड़कों पर, उसको लेकर अपर नगर आयुक्त ने एक्शन लिया है। जी बिल्कुल, हमारी खबर का असर हुआ है और अपर नगर आयुक्त चास नगर निगम के जो है अनिल कुमार सिंह ने, उन्होंने बुलवाया है अधिकारियों को, तलब किया है IOCL के अधिकारियों को और उनको हाजिर होकर फरमान जारी किया है। हम आपको बताएं कि पिछले कई दिनों से हम आपको दिखा रहे थे कि IOCL किस तरह से लीपा पोती का काम कर रहा है चास की सड़कों पर, किस तरह से जो है लापरवाही बरती जा रही है, किस तरह से गड्ढों को खुला छोड़ दिया जा रहा है, जिससे जो है दुर्घटना के शिकार हो रहे हैं लोग। कई लोग जो है दुर्घटना के शिकार हो चुके हैं, वहीं कई लोग जो है आशंका जता रहे हैं कि अगर कोई रात में इस सड़क से गुजरता है तो दुर्घटना होने की बहुत बड़ी संभावना है। लेकिन इसी खबर को देखते हुए अनिल कुमार सिंह, जो कि अपर नगर आयुक्त है चास नगर निगम के, उन्होंने तलब किया है IOCL के अधिकारियों को और कहीं ना कहीं ये खबर एक मुकाम तक पहुंचा है, जिसके बाद अब शायद चास नगर निगम वासियों को राहत मिले। हमारे साथ हमारे प्रबंध संपादक जी मौजूद हैं, इनसे सबसे पहले जानते हैं कि बुला लिया गया है, तलब कर लिया गया है IOCL के अधिकारियों को, क्या लगता है कि अब सड़कें सुधर पाएंगी?
नहीं, हम बहुत धन्यवाद देना चाहते हैं नगर आयुक्त को, जिन्होंने हमारे द्वारा जो जनता का हितैषी मुद्दा था जिसे हमने कल उठाया था, उसके बाद उन्होंने एक्शन लिया है। और अभी थोड़ी देर पहले हमारे जो रिपोर्टर हैं उन्होंने उनसे बात किया और उन्होंने साफ तौर पे कहा कि हम लोगों ने उनके अधिकारियों को चार बजे बुलाया है और उनके साथ पूरी बात की जाएगी। लेकिन प्रियंका, मैं कहूँगा कि सबसे पहले आप उनके बयान को सुनाएं कि जो मुद्दे हमने उठाए थे उन मुद्दों में कितनी सच्चाई थी। उनके बयान को सुनने के बाद ज़रूर एहसास होगा। तो मैं चाहूँगा कि सबसे पहले आप उनके बयान को ज़रूर सुनाएं।
जी बिल्कुल, हम सीधे चलते हैं और सुनते हैं कि क्या कह रहे हैं चास नगर निगम के अपर नगर आयुक्त अनिल कुमार सिंह जी, सुनिए।
इसके लिए IOCL की IOCL का बैठक भी हमने बुलाया है और उनको गड्ढा कोड़ के छोड़ना नहीं है, पाइपलाइन बिछाने के बाद से गड्ढा को भरना है, रिस्टोर करना है और फिर रोड जिस कंडीशन में था उसी कंडीशन में रोड को उनको बना के तैयार रखना है और जल्द से जल्द करना है, बहुत लंबा समय नहीं लेना है, क्योंकि पाइपलाइन बिछाना है, घर घर पाइपलाइन से गैस सप्लाई करना है। ये भविष्य के लिए अच्छी चीज़ है और लोगों को इससे सुविधा मिलेगी। और तो थोड़ी परेशानी हो रही है, लेकिन उस परेशानी को हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि कम से कम किया जाए। जल्द से जल्द उन गड्ढों को भर के रिस्टोर किया जाएगा और उसके लिए हम IOCL को मैंने बुलाया है और उनको सख्ती से हिदायत दिया जाएगा कि जल्द से जल्द काम को पूरा करें।
सर, वैसे जगहों पर जहां आम नागरिक को प्रॉब्लम हो रहा है वहां नगर निगम के किस पदाधिकारी, जो नोडल पदाधिकारी हैं, उनसे संपर्क करें, जेई से संपर्क करें ताकि
यहाँ पर तो ठीक है, आपने जैसे बताया, इसके लिए हम लोग तो पेपर के माध्यम से भी एक सारे तरह के पब्लिक शिकायत के लिए हम लोगों ने नंबर जारी किया है। उसमें साफ़ सफाई से लेके पानी, होल्डिंग टैक्स, किसी भी तरह के प्रॉब्लम के लिए पदाधिकारी डेडिकेटेड पदाधिकारी प्रतिनियुक्त है उसके लिए, और उनका नंबर भी हम लोग पेपर के माध्यम से दिए हुए हैं। और जहाँ तक इसके लिए है, शहर में आयु ये IOCL गैस पाइपलाइन बिछाने संबंधी इसकी देखभाल करने के लिए ये सिटी इंफ्रास्ट्रक्चर स्पेशलिस्ट है श्री अमन मलिक जी। अमन मलिक जी देखते हैं साफ सफाई काम, मेघनाथ चौधरी जी देखते हैं होल्डिंग का काम विकास देखते हैं। इस तरह के हर एक काम के लिए डेडिकेटेड पदाधिकारी प्रतिनियुक्त है। और लोगों से मेरा अपील रहेगा कि इसका फ़ायदा उठाए, संबंधित अधिकारी से संपर्क करके अपनी जो भी शिकायत है उसको दूर करें।
हमारे साथ हमारे वरिष्ठ पत्रकार शर्मा जी भी मौजूद है और आपने सुना कि किस तरह से अपर नगर आयुक्त बता रहे हैं कि चार बजे हम मिलेंगे अधिकारियों से और इस मसले का हल करेंगे।
प्रियंका, जैसा कि हमने कल ही बताया था कि ये कोई हमारी तरफ से उठाया गया मुद्दा नहीं, जन सरोकार के मुद्दे थे। चास नगर निगम के लोग लगातार हमारे प्रबंध संपादक को फोन कर रहे थे, कॉल्स आ रहे थे कि किस मुसीबत में जीने को विवश है चास नगर निगम के वार्ड संख्या पंद्रह और दूसरे वार्ड के लोग, जिसके बाद हमने लोगों की शिकायत पर, लोगों की गुजारिश पर हमारे प्रबंध संपादक ने इस मुहिम की शुरुआत की थी। इस समाचार का हमने दिखाने का काम किया था, जिसके बाद आज खुद चास नगर निगम के सबसे बड़े बॉस कह लें अपर नगर आयुक्त जी रेस हुए हैं और उन्होंने साफ-साफ कह दिया है कि ये जो काम हो रहा है ये पूरी तरह से IOCL कंपनी की तरफ से हो रही है और इसके पदाधिकारी इस मामले में अपनी जिम्मेदारी लेने से बच नहीं सकते हैं, उन्हें जिम्मेदारी लेनी होगी। और इसको लेकर ही उन्होंने अभी चार बजे के आसपास उन्होंने अपने कार्यालय में IOCL के पदाधिकारियों को तलब किया है। उनके साथ सख्ती से वे पेश आएंगे और पूरी तरह के जो नियम कायदे हैं, कानून है, उसके तहत सारा काम होने का अब एक बार फिर चास नगर निगम में IOCL की तरफ से काम करना होगा प्रियंका, अन्यथा गाज गिरना तय है।
जी बिल्कुल, एक और बात अपर नगर आयुक्त ने उसमें किया है कि सभी जो काम होते हैं वो किसी ना किसी एक अधिकारी को, एक पदाधिकारी को जो है डिप्यूट किए रहते हैं, वो उनकी जिम्मेवारी है।
नहीं, उन्होंने साफ तौर पर नाम बताया है। कल ही हम लोगों ने उस अधिकारी के बारे में बताया था कि जो अरमान मलिक हैं, जिनके बारे में आज जो नगर आयुक्त हैं उन्होंने बताया कि वो इस काम को देख रहे हैं। लेकिन कल जब हम लोगों ने उनसे बात किया था तो उन्होंने साफ तौर पर इनकार कर दिया था और कहा था कि हमें इस काम से कोई लेना देना नहीं है, मेघनाथ चौधरी देख रहे हैं। ये बातें नगर आयुक्त के कानों तक चली गई है और उन्होंने, मुझे विश्वास है कि ऐसे अधिकारियों को ज़रूर वो फटकार लगाएंगे और उन्हें बताएंगे कि वो जो महीने के खत्म होने के बाद सैलरी लेते हैं, वो इन्हीं जनता के टैक्स के पैसे से लेते हैं। अगर जनता टैक्स नहीं देगी तो उनको समय पे सैलरी भी नहीं मिल पाएगा। तो आपको जनता को सुरक्षित रखना होगा। नगर आयुक्त ने साफ तौर पे कहा है कि चास Bokaro, चास में जितने भी ये गैस पाइप का काम चल रहा है उसकी देख रेख के लिए सिटी मैनेजर अरमान मलिक जिम्मेवार हैं और वही इसकी देख रेख रहे हैं। मैं चास की जनता से जरूर कहना चाहूँगा, आपके चैनल के माध्यम से अपील करना चाहूँगा कि अगर कहीं भी आपको लगता है कि आपके अधिकारों का हनन हो रहा है और आपके अधिकारों का हनन ऐसे अधिकारी कर रहे हैं तो इनके वरीय पदाधिकारी को जरूर बताएँ, क्योंकि वरीय पदाधिकारी के पास बहुत सारा काम होता है, वो अपने काम की सहूलियत के लिए ऐसे सिटी मैनेजरों को डिपुट किया जाता है। अगर ये सिटी मैनेजर अपने काम को सही तरीके से नहीं कर रहे हैं तो इनके वरीय पदाधिकारियों तक इनकी सूचना जानी चाहिए। जैसे ही उनकी सूचना गई है, सर ने बताया है और बहुत ही शालीन तरीके से उन्होंने तमाम लोगों का नाम बताया। आपने सुना, उन्होंने कहा कि मेघनाथ चौधरी जी जो हैं वो सफाई देखते हैं और तमाम सिटी मैनेजरों के बारे में बताया। लेकिन एक बात मैं ज़रूर कहना चाहूँगा, चास के आवाम से जो 35 नंबर से लेके एक से लेके 35 नंबर तक जो आवाम है जो रहती है, उनसे ज़रूर कहना चाहूँगा कि आपके हक और हुकूक की लड़ाई कोई बाहर से आके कोई व्यक्ति नहीं लड़ सकता, कोई मीडिया का व्यक्ति नहीं लड़ सकता। जब आपको यह पता ही नहीं है, आप जानकारी लेना ही नहीं चाहते हैं कि आपके बगल में कोई व्यक्ति आकर आपके घरों के बगल में गड्ढा खोद के चला जाता है और ये क्या करना चाहता है और क्या करेगा, इसके बारे में आपको भी जानकारी लेनी चाहिए। अगर आप नहीं ले पा रहे हैं तो आपने अपने वार्ड में एक ऐसा जनप्रतिनिधि चुन के रखा है जिसे वार्ड पार्षद कहते हैं। वार्ड पार्षद को इसकी सूचना दीजिए, उससे पूछिए कि साहब ये क्या काम चल रहा है और इस काम का क्या नतीजा होने वाला है। क्यों नहीं आप अपने नगर आयुक्त को ये बात बताते हैं कि हमें 22-22 दिनों से इन सड़कों से गुजरना पड़ता है, अगर इन सड़कों की हालात ठीक नहीं होगी तो आने वाले समय में कोई भी बड़ी दुर्घटना घट सकती है। क्यों नहीं बताते हैं? ये जिम्मेवारी तमाम वार्ड पार्षदों की है जो वर्तमान में अभी हैं, क्योंकि चुनाव हुआ नहीं है, उनका कार्यकाल खत्म हो गया, लेकिन वो वार्ड सम्मानित वार्ड पार्षद हैं और उनको इनकी जिम्मेवारी लेनी होगी, क्योंकि वो आवाम उनकी आवाम है, उन्होंने उन्हें वोट दिया है और चुनकर नगर निगम भेजने का काम किया था। आज जब चुनाव होगा तो कई लोग चुनाव लड़ने के लिए आएँगे, केवल चुनाव लड़ने से होगा कि जनता के हितों के मुद्दों को उठाने की भी जरूरत है। आज जनता दर दर भटक रही है, उन्हें पता ही नहीं है कि आखिर हो क्या रहा है। तो मैं जनता से भी अपील करना चाहूंगा कि वो जागरूक हों अपने हक के मुद्दे पे, क्योंकि सड़कें बार बार नहीं बनती है। 18 साल पहले हमारे यहाँ सड़क बना है, आज तक किसी व्यक्ति ने सड़क बनाने का काम नहीं किया। वो सड़क भी कट जाता है, वो सड़क भी पूरी तरह से डैमेज कर दिया जाता है। कौन बनाएगा?
कौन है जिम्मेवार? जिम्मेवार आप और हम हैं, क्योंकि आपको और हमको ये जानना होगा कि आखिर हो क्या रहा है। अगर आपको नहीं जानकारी है तो आप संबंधित वार्ड पार्षद से पूछे। अगर वार्ड पार्षद को नहीं मालूम है तो वो नगर निगम जाए। नगर निगम में अगर छोटे पदाधिकारी नहीं बताते हैं तो अपर नगर आयुक्त से मिलिए। अगर अपर नगर आयुक्त नहीं बताते हैं तो Bokaro के उपायुक्त से मिलिए। लेकिन अपने हक और हुकूक के लिए लड़ना सीखिए, बताना सीखिए। हम हैं आपके साथ, हम आपकी आवाज़ों को बुलंदी तक पहुंचाने की कोशिश, प्रयास हमेशा करते रहेंगे।
लेकिन कहीं ना कहीं एक वार्ड पार्षद से भी हमने बात की थी जो News पर हमारे चल भी रहा है, फ्लैश हो रहा है, उनका साफ साफ कहना है कि जब हम चास नगर निगम से बात करते हैं तो वो हमें जवाब नहीं देते, वो कहते हैं कि ये IOCL के अधिकारियों का काम है, उन्हीं को देखना है, ये हमारे जिम्मे में नहीं आता है।
अगर ऐसे जनप्रतिनिधि कहते हैं कोई कि हमें जवाब नहीं मिलता है, तो हमें लगता है कि ऐसे जनप्रतिनिधियों को अपने कुर्सी से उतर जाना चाहिए। जनता की सेवा के लिए जनता का जनप्रतिनिधि चुना जाता है। जनता ने आपको इसलिए चुना है क्योंकि जनता के पास समय नहीं है, वार्ड के लोगों के पास समय नहीं है, इसलिए वार्ड पार्षद बनाया जाता है। इसलिए आपको सरकार सैलरी देती है। कोई फोकट में आप वार्ड पार्षद नहीं है, आपको सैलरी मिलती है। अगर आप उस सैलरी को लेकर जनता को सही जवाब नहीं पहुंचा पा रहे हैं तो इसका मतलब आप सक्षम व्यक्ति नहीं है। आपको स्वतः ही समझना चाहिए कि हमें वार्ड पार्षद के पद से इस्तीफा दे देना चाहिए।
शर्मा जी, हमें बताएं कि आखिर IOCL के अधिकारियों का, IOCL का इतना मन कैसे बढ़ जाता है, क्योंकि हमारे पास एक लिखित डॉक्यूमेंट है जिसमें कि चास नगर निगम ने खुद चास थाना में आवेदन दिया है IOCL के खिलाफ, लेकिन फिर भी ये गड्ढे खोद दिए जाते हैं, पाइप लगने लगते हैं।
नहीं, बिल्कुल पाइप, गैस पाइप बिछाने का जो काम मिला हुआ है IOCL को, वो अपना काम कर रहा है, लेकिन जिस मनमाने तरीके से कर रहा है उसको लेकर निगम भी खुश नहीं है, चास नगर निगम के अधिकारी भी खुश नहीं है। और उन्होंने मार्च के महीने में इससे लेकर चास थाना में एक स्पेशल आवेदन भी दिया हुआ है कि ऐसे IOCL के पदाधिकारियों के खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई की जाए, कड़ी कार्रवाई की जाए। इसके बावजूद ये जो काम चल रहा है इसको लेकर ही लोगों में आक्रोश है। लोग इस तरह की बातें कर रहे हैं, निगम से भी लगातार पत्राचार कर रहे हैं, गुहार लगा रहे हैं, लेकिन चास नगर निगम ने मार्च महीने में ही अपनी तरफ से ये जो आवेदन है चास थाना को दे दिया है प्रियंका, और चास थाना में ये आवेदन भी पड़ा हुआ है। अगर आगे कार्रवाई नहीं होती तो मैं तो बता रहा हूं कि अब रेस भी हो चुके हैं अपर नगर आयुक्त, और इस पर गाज गिरना भी लगभग तय हो सकता है आज की बैठक के बाद।
इसी मामले में हमने चास के जो निवर्तमान डिप्टी मेयर हैं अविनाश कुमार जी, उनसे भी बात की थी। उनका साफ साफ कहना था कि इसमें IOCL की गलती है और एफआईआर होना चाहिए।
नहीं, उन्होंने साफ साफ कहा है, उन्होंने देखा भी है कि लोगों के बीच वो जाते हैं और लोगों की समस्याओं को जब उन्होंने देखा तो उनसे रहा नहीं गया कि कैसे हमने जो सड़कें बनाई लाखों रुपये लगाकर, इस देश के लोगों के टैक्स के माध्यम से वो पैसे अलग अलग विभागों में जाते हैं। चास नगर निगम के लोगों के टैक्स के पैसे अलग अलग विभागों में जाते हैं, काम करने वाले अलग अलग विभाग के लोगों के टैक्स के पैसे जाते हैं, जिससे सड़कें बनती है, पानी के पाइप बिछाए जाते हैं, नालियाँ बनाई जाती है। लेकिन IOCL ने उन नालियों को, पानी के पाइप को और सड़कों को जिस कदर उन्होंने खराब करने का काम किया, जिसके बाद जो डिप्टी मेयर है निवर्तमान, उन्होंने साफ साफ कहा है कि एफआईआर होनी चाहिए ऐसे लोगों के बीच। लेकिन चास नगर निगम की तरफ से मार्च महीने में ही इसको लेकर आवेदन दे दिया गया है और अब एक बार फिर चास नगर निगम के अपर नगर आयुक्त खुद रेस हुए हैं और उन्होंने आज तलब भी किया है। आज की बैठक में सब कुछ खुलासा होगा प्रियंका कि IOCL को क्या कुछ करना है और अगर तय मापदंड के अनुसार काम नहीं होता है तो IOCL के अधिकारियों पदाधिकारियों पर भी सरकारी गाज, सरकारी कायदे कानून के तहत कार्रवाई होनी तय है।
जी बिल्कुल, कार्यवाही कहीं ना कहीं होनी तय है, क्योंकि जिस तरह से चास नगर निगम का दृश्य है, जिस तरह से चास नगर निगम के सड़कों का हाल अभी बना हुआ है, उससे लोग काफी परेशान हैं, जिसके लिए जो लोग हैं वो लगातार जो है अपर नगर आयुक्त से, चास नगर निगम से, चाहे उपायुक्त से तलब करने की बात कह रहे हैं। कई लोग तो पहुंच भी चुके हैं अपने वार्ड पार्षद के पास, चास नगर निगम के पास, इस चीज़ों की कंप्लेन को लेकर। लेकिन अभी जो चास नगर निगम के अपर नगर आयुक्त ने फैसला लिया है और तलब किया है अधिकारियों को और बात पूरे मामले को जानने की कोशिश की है, और जहां बातें आ रही है कि चास थाना में कहीं ना कहीं एक आवेदन भी दिया गया है, उसके बाद भी जिस तरह की गतिविधियां देखने को मिल रही है ये चिंताजनक है और सभी लोगों को चिंतित कर रही है। कैमरामैन देवेंद्र के साथ मैं प्रियंका, D Focus.